हेलो सार, हेलो मैम हेलो, आपका नाम क्या है? मैम, मेरा नाम तो लाल है आपको पता है, आप बहुत सुन्दर है ठेंक्यू मैम मैम, आपसे मैं कुछ बोलना चाहता हूँ जी, जरूर बोले मैम, चार साल पहले आपको सुना होता तो आपको देखे होते मैम मतलब आप पहले चार साल पहले देख सकते थे जब हम दस्मी कलास में पर रहे थे तो हमारा स्कूल का प्रिंस्पल सर हम लोग का टूर पले गया गुमानी के लिए उसी बस में हम सभी विधियारती लोग खुशी से जा रहे थे आगे जाकर हमारा बस का एक्षटिडेंट हो गया उसी में हम आख खो बैटे और हमारे कितना विधियारती और भाई वहिन का मौत भी हो गया क्या मनजर है, क्या समा है, क्या कहानी सुन रहे हैं हम लोग अब के एज कितनी है, जी मैं बाइस साल का हूँ बहुत सारी ऐसे चीज़े होती हैं जिनको हम क्रिप करते हैं आज मेरा एक्जाम अच्छा नहीं गया, या मुझे ममी ने डाट दिया और ये बहुत छोटी चीज़े होती है और आप बाइस साल की उम्र में इतना बड़ी चीज इतनी ब्रेवली ले रही है बहुत सीखा है आज मैंने आपसे ठैंक यू मैं और मैं भगवान से प्रे करती हूँ, मातरानी से प्रे करती हूँ कुछ तो ऐसी टेकनीक आए कि आप बिल्कुल ठीक हो जाए, मेरी दूआ है मातरानी से ऐसा गाओ कि दुनिया याद रुके है और खबराना नहीं हम तुम्हारे साथ हैं शुरू जाओ में बिद ना जोतियों ना दिहलेवा और नया नवामे असरा के खुलवा जरी जाला जियर याँक बिना यकुलाला जाने का होई कोई सन इह जाना नवामे भिद ना जोतियों ना दिहलेवा और नया नवामे सूरज से उजियार चांद के सुबर कहें सब कोई हर यर पियर लाल लंग न जाने कैसन होई कैसन होई उम्रिक चाला जेसे पिया उढ़ावल जाना कैसन लागत होई है दूलहिन गवाना मामे पिद ना जोतियों ना दिहलेवा नया नवामे असरा के फुलावा घरी जाला जियार याक बिना यकुलादा जाने का होई कोई सब्सक्रावल जियार जियार याक बिना यकुलादा जाने का होई कोई सब्सक्रावल जाना मामे पिद ना जोतियों ना दिहलेवा नया नवामे पिद ना जोतियों ना दिहलेवा नया नवामे इडिन आचो तियो नदियो नदियो कले बाना या वा ओमे